2024 चुनाम से पहले सरकार खुलियाम कह रही है कि हाँ लाखों करोर रुपे हमने बट्टे खाते में डाले है और कर लो जो करना है और अब विलफूल डिफॉल्टर्स के बारे में कोई भी जानकारी आपको नहीं दी जाएगी ये सीधे तौर पर सरकार कह रही है इस पर सदन में एक तरफ जैडाम रमेश और निर्मला सिता रमन के बीच भयंकर बहस हुई जान बूच कर लोड ना चुकाने वालों का नाम आखिरकार सरकार क्यों छिपा रही है पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूँगी तो वीडियो को आंतक देखिएगा नमस्कार स्वागत है आपका देशनीती पर सरकार का जो मन चाहे सरकार कर सकती है किसका लोन सरकार माप करेगी किसका नहीं करेगी ये सब कुछ सरकार और उनके बैंक अराम से डिसाइड कर सकते हैं क्या दोस्तों आपको पता है कि पिछले पांच साल में बैंकों ने साड़े दस लाख करोर रुपे का लोन माफ किया है लोन राइट आफ कर दिया है बट्टे खाते में डाला है इस रकम में से 50 फिस्दी बड़ी कमपनियों का लोन है निर्मला सिता रमण ने बड़े ही गर्व के साथ सदन के पटल पर खड़े हो करके इस खबर की जानकारी उन्होंने दी कि देश के सभी कमुशियल बैंक ने इस साल मार्च में पांच साल में साथे दस लाख करोर रुपे को बट्ते खाते में डाला है करीब-करीब 2300 कमपनियों ने बैंक से पांच लाख करोर से अधिक का करजा लेकर उसे नहीं चुकाया ये रकम करीब-करीब 2,000,000 करोर रुपे बैठती है भारतिय अरिजब बैंक के गाइडलाइन और पॉलिसे के मताबिक बैंकों ने इस रकम को NPA यानि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की कैटगरी में डाल दिया है एक आम आदमी को बैंक से लोन लेने के लिए तमाम नियम, मापदंड और शर्तों से होकर के गुजरना पड़ता है आप सोचिए ना अगर आप समय पर YMI पे नहीं करते हैं आपने मानिए कि 20 रुपे का अपने फोन लिया होगा उसका YMI 3500 है अगर एक महीने वो छूड जाए ना तो बैंक से लगतार कॉल आएगा आपके पास आपको परिशान कर दिया जाएगा लेकिन लाखो करोर रुपे किस तरह से बटे खाते में डाला जा रहा है वो लोन माफ हो रहा है बड़े बड़े उद्यक पतियों के ये ना चोकाने वाला है और इस पर गर्व करते हुए निर्मला सिता रमन सदन पर आंक्रा जारी करती है कि हाँ इतने सालों में हमने इतने लाख करोर रुपे माफ किये हैं लेकिन बिडवड़ा देखिए दोस्तों कि जिस 2623 यानि 2623 विलफुल डिफॉल्टर मतलब जो जान बूज कर डिफॉल्टर साबित हुए जो जान बूज कर लोन जो है नहीं चुकाए वैसे 2623 विलफुल डिफॉल्टर ने उनहीं बैंकों का 1.96 यानि 2 लाख करोर रुपे दबा करके रखा है डकार लिया है खा लिया है वो उसका रिपेमेंट नहीं कर रहे हैं सरकार ने सोमवार को एक तरह से नोट जारी करते हुए कहा कि भरतियर रिजब बैंक द्वारा दी गई जानकारी के मताबिक मार्च 2023 के आखिर तक जो जितने भी शिडियूल कमिर्शियल बैंकों है वो बैंकों द्वारा 1.96,049 करोर रुपे करीक दो लाख करोर रुपे के क विल्फूल बकाया के साथ 2623 कर्ज लेने वालों को विल्फूल डिपॉल्टर के रूप में जो है कि उनका एलान किया गया अब वो कौन है इसके बारे में सरकार कोई जानकारी आपको नहीं देने वाली दोस्तो एक समय था जब आपके पास सारी जानकारियां होती थी आपक कि जानकारियां आपको नहीं दी जाएगी दोस्तो 2018 में सरकार बड़ी राहत बड़ी खबर लेकर के आती है कि देश को कि अब कोई भी विल्फूल डिफॉल्टर जो है वो साबित नहीं होगा कोई विल्फूल डिफॉल्टर नहीं निकलेगा हमारे देश में ना ही विजय म प्रूनों और नियोमों के बावजूद भी कैसे पिछले 5 सालों में मतलब 18, 19, 20, 21, 22 मार्च 2023 तक कैसे 10.6 लाग करोर का लोन माफ हो जाता है कैसे विल्फूल डिफॉल्टर्स को छूट दी जा रही है उसका लोन माफ किया जा रहा है आखिर 10.6 लाग करोर का भुकतान कौन करेगा इस पर सदन में बहस छड़ गई कॉंग्रेस के सांसर जैराम रमेश ने सीधा निर्मला सिता रमन पर हमला बोल दिया सवाल पूछा कि कर्ज ना चुकाने वालों से निपटने के लिए क्या अतिरिक्त और विशेश कदम सरकार उठा रही है बताईए ज़रा 2630 विक्तियों पर बैंकों का 2,000,000,000 रुपे बकाया अभी भी है पिछले पांच साल में 10.6,000,000 रुपे बटे खाते में डाला गया क्या वित्यमंत्री उन डिफॉल्टर्स के नाम ले पाएंगी सदन के पटल पर जाहिर सी बात है निर्मला सिता रमन पलटवार करते कितने पैसों की वसूली हमने की है लेकिन पांच साल में जिन हजारों उद्यक पतियों को छूट दी गई सरकार की ओर से बैंकों की ओर से जो जान बूचकर लो नहीं चुकाए उनका नाम सदन पर वित्यमंत्री नहीं ले पाई वो डिफॉल्टर्स कॉल है इसके बारे में क कोई भी जानकारी वित्यमंत्री ने सामने नहीं रखी और यही पर सवाल आता है कि क्या इन उद्यक पतियों को इन उद्यक पतियों के नाम छिपाने के लिए एक तरहां से सरकार डेटा प्रोटेक्शन बिल लेकर क्या आई आई आपको कुछ समय पहले मैंने बताया था दो प्प्लिक सेक्टर की किसी बैंक से आटी आई यानि राइट टू इनफॉर्मिशन एक्ट के तहित जवाब मांगेंगे तो आपको कोई जवाब नहीं मिलेगा कोई जवाब आपको नहीं दी जाएगी क्या हमें जानने का हक नहीं है कि आखिर कौन से लोग है वो उनका नाम क्या है जो देश का पैसा डकार कर फरार हो रहे है या कौन है वो विल्फुल डिफॉल्टर जो जान भूज कर लोन चुकाने के लिए तयार नहीं है जिसका लोन सरकार राइट ओफ कर रही है सरकार अब हमसे यह सवाल पूछने का हक जो है छीन लिया है 2022 ते इस financial year में सरकार ने 2 लाग करोड का लोन जो है उसे राइट ओफ किया और पिछले 5 साल में 10.6 लाग करोड का लोन राइट ओफ किया मतलब बटे खाते में डाला आटियाई के जरीए आप सभी डिफॉल्टर्स के नाम पहले जान सकते थे कि किन किन पर सरकार इतनी महरबान है लेकिन अब आप नहीं जान सकते यानि सरकार राइट ओ इन्फॉर्मेशन आक्ट को एक तरहां से दरकिनार करते हुए खतम करते हुए जिस तरहां से डेटा प अजार रुपे का ये माई 500 रुपे का ये माई भी बैंक जो है माफ नहीं करता लेकिन वहीं पर अगर हजारों लाखों कड़ों रुपे का करजा माफ हो रहा है तो उस पर आपकी राए क्या है आप अपनी राए जरूर लिखेगा क्योंकि ये खबर जो है ना दूस्तों आ सब्सक्राइब किया है या नहीं बहुत बहुत शुक्रिया जय हिंद जय भारत